जब इड़िण में ऐप प्रॉब्लम आती है तो इसका रूप बदल जाता है, समस्या नहीं बदलती, रूप बदल जाता है, यानि वह सब्द्स क्या सः यह क्लेत है और जब तक वह यह क्या करते हैं कि उन्हें क्या करना है तब क्म्प्लीट होचुप होता है इसी चीज़ें किra उनके work life में भी उसक को कम देता है तो और जब काम क्लेट करके लिए जाते हैं तो और होस्पिटल में और मुझे भूख लगी है वो इंपर्टेंट है तो अर्जेंट और इंपोर्टेंट में रहां कर पाते कि तुरंत क्या करना है तो जब उनको कोई कुछ काम देता तो थे प्रोब्लम जब डिसीजन में की आती है तो फिर च्वाइज में की भी आ जाती है वह राइट च्वाइज ने निकाल पाते ऐसे लिए अपने पार्टनर में दुनिया के बागी लोगों में दिखती है उनको यह लगता है कि मेरी प्रॉब्लम्स जो मैं बिहेव कर रहा हूं मै नॉर्मल बिहेव कर रहा हूं वह उनके परस्नालिटी का लंबे समय से एक पार्ट हो चुका है लेकिन जब वो किसी और के साथ बिहेव करते हैं तो उनके अंदर की अबनॉर्मिलिटी सामने वाले को डाइग्नोज हो जाती है और सामने वाला फिर डिसाइड करता है मुझे इससे कितना बॉंड डेवलप करना कितना डिस्टेंस रखना है चूंकि ऐसे लोग थोड़े से ब्लंड स्पीक करोते हैं तो लोग इनसे बात करने में बच्चते हैं पोशिष करते हैं जाने तो क्या पूछना या पब्लिक प्लेसे पर बुलाना एं वॉइड करने लगते ह इनका पूर हो जाता है चुकि वो सही के लिए बोले या गलत बोले लेकिन जिस तरीके से बोलते हैं उससे लोगों को दुख पहुंचता है तो यह वाली चीज बड़ी अफेक्ट करती है और इसकी वज़े से उनको फ्रेंडशिप में इसूज आते हैं बचपन में मार पीट करने की वज़े से भागा दोड़ी करने की वज़े से टीचर्स के प्यारे नहीं हो पाते फ्रेंड्स नहीं बना पाते और बड़े होने पर के साथ friendship continue नहीं कर पाते तो उससे उनका सेलफ इस्टीम बड़ा अफेक्ट होता है और जब इनसान अपने बारे में बुरा सोचे ने लगे तो फिर जितने डाइमेंशन से चाहे हम confidence की बात करें चाहे self concept की बात करें चाहे self image की बात करें सब होते हैं तो यह सारी चीज़े जो लोग सेलफ इस्टीम विक्सित करती है वो उसको उसके बारे में negative thoughts negative statements मैं अच्छा नहीं कर सकता मैं बिकार हूं मैं लंबे समय से ऐसे ही आदमी हूं इस टाइप के thoughts से वो दिरे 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 फिक्स होने लगते हैं और फिर socially withdrawal करने लगते हैं पहले लोग उनको बुलाना नहीं चाहते हैं अब वो खुद नहीं जाना चाहते हैं यह वाला difference आता है और parents दिरे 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 चुकि चोटे रहते हैं तो parents irritated feel करते सबसे बड़ी problem जो आती है वह आती है loneliness वाली है किसी से बॉन्ड नहीं है आपकी किसी चीज में आप और्गनाइज नहीं है तो loneliness वाली feeling develop होने लगती है तो यह सारी चीज है जो हम adult के perspective से बोलें ऐसे symptoms दिख रहे हैं तो ऐसे लोगों को एक बार counseling जरूर करानी चाहिए